कि दौस्तों अगराप एक चैसे संचालाbla काहीं तो आज की विडियो में हम आपको बताने बाले हैं कि Photoshop की मदद से आप excc का rights कैसे बना सकते हैं अगर आप फारो सॉप में नए है अगर आप को कब knowledge है तो इस वीडियो में हम आपको step by step बताया है कि कैसे आप अपने लिए CSC का banner create कर सकते हैं और उसको आप अपने flex में print भी करवा सकते हैं और आप अपने center में लगा भी सकते हैं तो चलिए शुरू करते हैं तो दोस्तों आ गए है क्लिक करने के बाद यहां पर आप अपना banner का file name दे सकते हैं जैसे कि मैं यहां पर CSC 6 by 3 inch का banner बना कर दिखाऊंगा तो उसके बाद यहां पर हमने नाम दे दिया और यहां पर preset size में आप एक custom ही लेना है क्योंकि मुझे अपना custom size लेना है उसके बाद यहां पर देख सकते हूं कि हमने इसको widget में इंच और height में भी inch को select कर लिया है आप जैसे चावडाई में मुझे 6 fit लेना है तो आप यहां पर बर्चाक 72 यानि कि 6 अगुना करेंगे 12 से तो 72 इंच हो गया और जैसे कि यह तीन फिडिस का height रखना है तो यहां पे 36 रखना है आप regulation यहां पे 50 रख सकते हैं और यहां पर RGB या CMYK आप color रख सकते हैं तो अगर आपको CMYK रखना है तो CMYK में आप print करा सकते हैं RGB में भी print करा सकते हैं कोई दिक्कत नहीं है लेकिन जब आप flex बनाएंगे banner बनाएंगे तो देख सकते हूँ यहां पे digital इंडिया का एक logo है यह logo आप download कर सकते हैं Google Chrome से ठीक है हमने यह से Google से download किया है तो simple इसको यहां पर उठा करके लिए आता हूँ और इसको इस वाले logo को मझे इस background मिलाना है तो उसके लिए आपको simple यहां पे चले जाना है Photoshop में Photoshop में यहां पर देख ही देखा तो मुब टूल्स की मदद से इसको simple खीच करके इसके उपर आपको लेके चले जाना है उसके बाद control T प्रेस करेंगे और इसके बाद इसको चोटा कर लेंगे चोटा करने के बाद इसको यहां पे side में लख लेंगे और इसको इस परकार से यहां से खीच करके इसक स्वेक्त किया और यहां पर हम इसको cccid लिखने के लिए पर हमने type किया इसका size थोड़ी सा यहां से बढ़ा कर देता हूं ठीक है, Ctrl T करेंगे और कुछ इस परकार से इसको बढ़ा कर लेंगे, यहां पर हम इसको CSCID में लिख देता हूं, CSCID और उसके बाद डेस कर देंगे, तोड़ा सा इसको छोटा कर देता हूं मैं, यहां पर हमने बढ़ा कर दिया, इसका कलर चेंज करने के लिए, सिंपल आपको लेर में चले जाना है, और लेर स्टाइल, और यहां पर कलर ओवरले का उप्सन मिलेगा, इस पर जाएंगे, तो आप अपना पॉंट का या किसी भी सेप का कलर को चेंज कर सकते हैं, कलर ओवरले के उप्सन से, तो यहां पर आप अपना CSCID टाइप कर देंगे, उसके बाद यहां पर आप अपना नीचे में यहां पर mobile नम्बर भी दे सकते हों, तो इसका ही एक copy बना लेता हम है, इस CCID गा, इसको select करेंगे, और alt को press करेंगे, और shift को यहां पर एक copy बन जाएगा, और यहां पर आप अपना mobile नम्बर लिख सकते हैं, जैसे की आप देख तो उसके लिए आपको Google Chrome मी चले जाना है नह yılवा buddies of been इमेज में किलिक करना है और उसके बाद यहां पर आपको वसूधा के अंदर लिखना है यहां पर म써itte अन्सकर कोरा कई सारी लोगो आ जाएंगे इस वसूधा केंदर को यहां मैंCopey करता ठीक है वसूदा केंदर लिखने के लिए फिर से आपको टेक्स टूल पर जाना है यहां पर आप टाइप करेंगे और इसका फॉंट यहां से मैं कुर्ती देव कर देता हूं ठीक है कुर्ती देव करने के बाद मैं यहां पर लिख देता हूं वसूदा केंदर लिखने के बाद इसका size थोडा सा बढ़ा करेंगे उसके लिए मुझे जांसे चersonal T प्रेष करेंगे और shift को प्रेष करके इस परकार से जांसे बढ़ा कर लेंगे बढ़ा करने के बाद यहां से select करेंगे और इसका font यहां से चेंज कर देताओं फॉन्ट भी हमने यहां पर चेंज कर दिया हूं इसको थोड़ा सा छोटा कर देता हूं मैं ठीक है अब यहां पर मैं A.E.P.S लिखना चाहता हूं जैसे कि A.E.P.S का भी काम होता है तो यहां पर आप Google में टाइप करेंगे A.E.P.S A.E.P.S जैसे लिखेंगे आप A.E.P.S का आपके पास एक लोगो आ जाएगा A.E.P.S का यहां पर लोगो आपको दिखाए दे रहा होगा Simple Right क्लिक करेंगे यहां पर भी आपको Copy करना है Copy करने बाद अपने यहां पर बेनर में Ctrl V करेंगे पेस्ट हो जाएगा Ctrl T करेंगे इसको यहां पर हम Side में चोटा करके लगा देंगे E.P.S को Side में लगा देता हो अभी यहां पर मुझे एक नरेंदर Moodi का अगर फोटो लगाना चाहते हो तो वह भी लगा सकते हो तो यहां पर लिख देंगे Moodi PNG यहां पर आ जाएगा आपके पास Moodi जी का फोटो है इसको Copy कर और यहां पर आपने Banner में आएंगे Ctrl B करेंगे और उसके बाद यहां पर देख सकते हो इस पूटो में Side में यहां पर देख सकते हो बेगरांड भी है इसको Delete करने के लिए अपने Tools बार में जाएंगे और इस Magic One Tool को Select करेंगे यहां से इसको Select करके Delete बटन प्रेस करेंगे तो यहां पर आपका यह Delete हो जाएगा हमने इसको अभी Delete कर दिया है Ctrl T करेंगे उसके बाद इसको यहां से मैं छोटा कर देंगे इसको थोड़ा सा रिमूब करने के लिए हम इस पर सेलेक्ट करेंगे और यहां पर चले जाएंगे Tools बार में हम टूल्स बार में जाने के बाद यह इसको थोड़ा सा डिलीट मार देंगे अभी हमारा इतना हो चुका है अभी मुझे इसमें लिखना है Digital सेवा तो इस हिंदी पॉंड का कॉपी बना लेंगे कॉपी बनाने के लिए बताए था आपको हम जैसे कि यहां पर टेक्स्ट के सेलेट करेंगे और Alt और Shift को प्रेस करन है और इस पर यहां पर सेलेट करेंगे और यहां पर आपको लिखना है डिजिटल सेवा लिखना है आपको तो यहां पर मैं डिजिटल सेवा लिख देता हूं और उसके बाद यहां पर मुझे इसका फॉंड चेंज करना है तो मैं यहां पर फॉंड चेंज कर देता हूं और उसके बाद चले जाना लेयर स्टाइल और उसका लेयर और बर ले और इसका लेयर आप यहां से चाहे तो बुलू यह रेड ले सकते हैं फिलाल भी मैं रहने देता हूं उसको और उसके बाद नीचे लिखना है मुझे तो भसीद्टा के इंदर का ही एक पॉन्ट कपी करूँगा मैं और यहां पर में लिख दोंगा कौमर्न सर्विस चैंटर अमने यां पर प्र कॉमसर्विस चैंटर लिखकisesti मैं यहां पर चेंज कर दिया हूं यहां पर color इसका change कर दिया हूँ, अब यहां पर मुझे कुछ सेवाएं लिखना है, तो यहां पर मुझे एक shape लेना है, यहां पर tools बार में shape tool में जाएंगे, और यहां पर red color को select करना है, कुछ इस परकार से हमने, और यहां पर अभी मैं लिख दूँगा हमारी सेवाएं, एक shape के अंदर में इसको च्छोटा कर लेता हूं, यहां पर हमने इसको च्छोटा कर लिया, और इसका color change करने के लिए layer में चले जाएंगे layer style और color overlay में किलिक करना है, और इसका color यहां से white कर दूँगा, तो कुछ इस परकार से हमने यहां पर shape को तयार कर लिया हूं, और इसको यहां पर साइड में कर दूंगा जैसे कि यहां पर कुछ बैंकों का लोगो देना है तो वह भी हम दे सकते हैं अपने Google Chrome में चले जाना है और यहां पर आप लोगो आप लिखेंगे तो यहां पर आपके पास कई सारा लोगो आ जाएगा फिर देख सकते हैं यह सभी कापी किया और फिर से यहां पर चले जाएंगे बेनर में इसको बढ़ा कर लें और यहां पर हम अपनों लोगों को लगा देता हूं मैं इस वरकार से तो 뜨शन इंटा है लोगों दिखने के लिए यहां पर लिखनाना है है बलार में चले जाना है और मोस्ट बलर में चले जाना है ओके भी कई करना थोड़ा सब्सक्राइबरा कर देना हूं ले ओर यहां से मिंदी देता हूं ठीक है और यहां तो मैं इसको OK करता हूँ, तो देख सकते हूँ कि हमने यहाँ पे color को change कर चुका हूँ, और अभी यहाँ पर सुदा के अंदर का text का एक copy बना लिया हमने, यहाँ पर लिखना है सभी बैंकों का पैसा जमा अब निकासी किया जाता है, हमने यहाँ पर इसको लिख चुका हूँ इसको यहाँ से ऊपर करने के लिए विंडो में जा सकते हैं, लेयर में जाएंगे, और यहाँ पे यह text यहाँ पर देख सकते हूँ कि जो select है, इसको आपको ऊपर लेके चले जाना है, उसके बाद इस layer panel को यहाँ से अभी cut कर देता हूँ, तो इसका color change करने के लिए layer में चल stroke दे सकते हो, आप यहाँ पर हमने white color का stroke दे दिया और उसके बाद OK कर दिया, आप चाहो तो इसका font भी change कर सकते हूँ, आपने इसको font change कर दिया, इसको ऊपर कर देता हूँ, हमारी सेवाई को भी थोड़ा तो ऊपर कर देता हूँ, और उसके बाद यहाँ पर मुझे जैसे क कि कुछ services लिखना है यहां पर सबसे पहले मैं यहां पर शेफ टूल में जाएंगे राइट किलिक करेंगे कस्टम सेफ और उसके बाद यहां पर देख सकते हो कि इस्टार कर लोगो ले लेना है आपको बढ़ा करेंगे तो बहुत सारे स्टार मिलेगा सिंपल मैं इस्टार को लेता हूं और इस परकार से इसको मैं स्टार लगा देता हूं तो रेट कलर कहीं स्टार लगाते हैं जो भी सर्विसेश होता है उस सर्विसेश को मैं लिख देता हूं तो यहां पर हमने कुछ सर्विसेश लिख के एड़ कर चुका हूं और इस सभी सर्विसेश के आगे में मुझे एक यहां पर शेफ लगाना है स्कूनट मेर को और आपके एक कगी मेरा से को प्रेश करना है और शकके По OK inmद मेरा इसके यहां पर यहने जे आंगे अंगे शेक्लिप करके आपको कॉपि कर लेना है उन आपको सभी हमने services लिख चुका हूँ ठीक है तो अभी यहां पर नीचे में मुझे जैसे की address देना है तो यहां पर मैं अभी address देता हूँ एक नया shape लेता हूँ और कुछ इस परकार से मैं यहां पर इस shape को मैं control T करके इसको बढ़ा कर देता हूँ और यहां पर मैं अपना address देने बाला हूँ जो भी CSE Center का address होता है तो यहां पर आप अपना address लिख देंगे जो भी आपका CSE Center का address होगा और सबसे पहले इसको मैं यहां से select कर लेता हूँ और अभी फिर से जाता हूँ layer style में और color overlay का option में चले जाना है और यहां से इसका color आप change कर देंगे तो जैसे कि देख सकते हूँ यहां पर blue dark blue हमने ले लिया और ok कर दिया और अभी आप देख सकते हूँ कि आपका बहुत ही बहतरी डिजाइन में आपका यह बेनर बन चुका है इसके चारो साइड अगर आपको यहां पर यह आपको एक बोडर लगाना है तो control ए सेलेट करना है और background को जलेट कर लेना है और चले जाना है आपको एक डिट में और श्ट्रोक में चले जाना है यहां पर 10 पिक्सल और ok करेंगे तो यहां पर हमारा CSC का बेनर बनके तयार हो चुका है तो अगर आपको यह CSC का बेनर पसंद आया हूँ तो वीडियो को लाइक करें और अगर आप कुछ ने कुछ सीखे हो तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हूँ लेकिन दूस्तों इसका download का link PhD फाइल आपको हमारे description में मिल करें अपने लिए CSC का बेनर को यूज़ कर सकते हूँ दुस्तों आई होपकी वीडियो आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आया होगा वीडियो करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें मैं मिलता हूँ को नए वीडियो की साथ तब तक के लिए जय हिंद जय भारत झाल, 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 झाल